आज हम पैंथ क्लास का अंक्लन का रिपत्र तीन डिस्कस करेंगे हिंदी का है एसिश्टी हिंदी मीडियम क्लास टैंथ निमलिकित में से कौन सा नवीन करनी है संसादन है कोईला नहीं, सोना भी नहीं है क्या होगा पवन होगा हमारा निमलिकित में से कौन सा संस्थानों के छरण का कारण नहीं है क्या छरण का कारण नहीं है अतार के खपत ये दोनों अत्यधी को प्योग क्या नहीं है, नन अव दी है निमलिकित में से बेल्जियम की राजधानी ब्रुसिल्स का सबसे बड़ा भाशाई समू कौन सा है कौन सा है फ्राइंच है निमलिखित मेंसे कौन सा प्रंक्षक सदाधन नहीं है विद्याल है पाचवर निमलिखित मेंसे संसाधनों के विकास की कौन सी एक चुनोती नहीं है कुछ ही हातों में संचय संसाधनों का छेराण, संसाधनों का अंदाधुन दुपियों के संसाधन नेयोजन है इन में से किस देश में सिंगल ही वो अपनी एक मात्र राजभाशा घोशित किया है किस देश में स्री लंका में अब साथ से दस में क्या है एक कथन है और कारण है उसका तो पहले option क्या हो सकता है, पहले option में यह है कि दोनों correct पर जो हमारा assertion है, हमारा कथन है वो गलत है, दूसरा दोनों सही है पर हमारा जो है R की explanation अच्छी नहीं है, तीसरे में R गलत है और कथन सही है, और चोथे में कथन सही है और statement कथन गलत है और कारण सही है, तो देखते है तनाव का समाप्त करने के लिए बेलजीय में समुधायक सरकारों की थापना की गई समुधायक सरकारों के पास संस्कृती शिक्षिक एवं भाषसंबंदी शक्तिया है इसी तरह से एर्थ में भी ए संतर्ट पोश्णिये विकाश के लिए संसाधन नियोजन की आवश्चता है संतर्ट पोश्णिये विकाश को आर्थ है wäre परियावधन का नुक्सान पहुचाना बिना विकाश हुए तो वरतमान में विकाश से वभिष्ये की पीडियों की जरूरतों में समझोता नहीं करना चाहिए तो कौन सा यह option आएगा बिल्कुल सही है दसवे में हम देख सकते हैं कि जो दोनों सही है पर यहां पर क्या है एक कमी यहां पर reason में अच्छे से नहीं बता रखा तो इस तरह से worksheet खतम होती है अब हम मिलेंगे